Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, हम लोगों ने rajasthan GK की एट्थ क्लास तक हमने पढ़ लिया था, क्वेश्चन आंसर भी हमने कर लिए। उसके बाद अब हम स्टार्ट करेंगे क्लास नाइन्थ को। तो देखिए, बुक जो है वह है इस तरीके की है आपकी, जो भी बच्चे देखना चाहते हैं, जिनको नहीं पता है कि कौन सी बुक जो है मैम पढ़ा रही हैं, तो राजस्थान का स्वतंत्रता आंदोलन एवं शौर्य परंपरा, ये आपकी क्लास नाइन्थ की बुक है। तो इस तरीके का जो है इसका फ्रंट दिखाई देता है, आप लोग देख लीजिए, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर की। तो जो बच्चे यहाँ यूट्यूब पर नहीं पढ़ना चाहते हैं वो लोग इस बुक को लेकर आइए, और नाइन्थ के बाद जो है टेंथ की जो बुक है वह भी लेकर आइए, ताकि आपकी तैयारी जो है वह बहुत अच्छी चल सके। अब देखिए, तैयारी करने के दो तरीके होते हैं। या तो आप मेरे साथ ही इन बुक्स को पढ़िए और इनकी क्वेश्चन आंसर सीरीज जो कि इन्हीं बुक्स में से निकाली हुई, हर एक पैराग्राफ में एक एक क्वेश्चन जो है वह चुनकर आप लोगों के सामने मैं पेश करती हूँ, ताकि आप लोग जो भी पढ़ रहे हो उसकी दोबारा से ऐसे रिवीजन हो जाए। जब बुक में हम लाइनों पर ध्यान नहीं देते हैं तो क्वेश्चन आंसर में हम लोग बहुत अच्छे से ध्यान दे पाते हैं। जब वो क्वेश्चन सामने आता है तो हमें ये पता लग जाता है कि हमने इस पैराग्राफ में ये लाइन पढ़ी थी। ठीक है, तो एक तो ये तरीका है आपका तैयारी करने का। दूसरा तरीके ये है कि आप लोग मार्केट से लेके आओ बुक और फिर खुद नोट्स तैयार करो और उसकी रिवीजन करो। ये बुक जो है वो आपका बेस तैयार करेगा सिक्स सेवन्थ एट्थ, जो कि आपका तैयार हो चुका है। जिन बच्चों ने मेरे साथ पढ़ा है उनका बेस बिल्कुल तैयार है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी नाइन्थ और टेंथ बुक को पढ़ने में, क्योंकि उन्होंने सारी चीज़ें पहले से ही जान ली हैं। अभी हम चैप्टर देखेंगे कि इस क्लास में कौन कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं, और आपके जो सिलेबस है, चाहे फर्स्ट ग्रेड का है, सेकंड ग्रेड का है, चाहे आपका reet का है, पटवार का है, आर ए एस, एस आई, किसी का भी हो राजस्थान में, तो वहाँ आपको ये चैप्टर सभी मिलेंगे। और इसमें जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हर बार हर बार यहीं से क्वेश्चन जो है वो आपके बनते हैं एग्जाम में। अभी तक यहीं से बने हैं और आगे भी इन्हीं बुक से ही बनेंगे, इन बुक से बाहर किसी गाइड से नहीं बनेंगे, जो कि मैं आपको सैकड़ों बार इस चीज़ को बता चुकी हूँ। फिर भी बच्चे अभी भी यही क्वेश्चन करते हैं। वो बच्चे ऐसे होते हैं जो कि पहली बार शायद चैनल से जुड़ते हैं, ठीक है, तो उनको नहीं पता होता है। तो जान लें वो सभी न्यू स्टूडेंट कि आपके जितने भी एग्ज़ाम होते हैं कोई आपको ये नहीं बताएगा, वो सभी के सभी इन बुक्स से ही आपके क्वेश्चन जो है एग्ज़ाम में आते हैं, इनसे बाहर कुछ भी नहीं आता है। हालांकि जो करंट अफेयर जैसे सेकंड ग्रेड में है, फर्स्ट ग्रेड में है, वो बात हो गई आपकी अलग, इसके अलावा बाकी सारा मैटर आपका यहीं से पूछा जाता है, हर एक क्वेश्चन आपके यहीं से पूछे जाते हैं। ठीक है, तो या तो आप खुद अपने नोट्स तैयार करो, दूसरे यूट्यूब पर देखकर आप लोग अपने नोट्स तैयार करो। इसके अलावा भी यदि आप 2nd grade की कर रहे हो तो आप लोग जो हैं ट्वेल्थ तक की बुक तो आपको करनी पड़ेगी, ग्रेजुएशन की भी करनी पड़ेगी। और यदि आप तैयारी कर रहे हो 1st grade की तो आप वहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन की, पीजी की जो बुक्स हैं उनको लाइए और बहुत ही ऑथेंटिक बुक्स को लेकर आइए और उनसे नोट्स बनाना स्टार्ट करिए, क्योंकि तैयारी जो है वो खुद के नोट्स से ही होती है। नोट्स यदि आपके पास हैं, आपने बनाए हैं, तो बिल्कुल आप किसी भी एग्ज़ाम को कर जाएंगे। ठीक है, अब देखिए मेरे खुद के जो नोट्स हैं वो आप लोगों को 2nd grade के जो भी विद्यार्थी हैं उनको मिल रहे हैं। तो आप खुद सोचिए, आपको तो बनी बनाई चीज़ मिल रही है, जिसको मैंने जो है वो सालों लगा दिए जिनको तैयार करने में, वो आपको मिल रही है। हालांकि मेरे पास नोट्स जो है वो पहले के थे, लेकिन फिर भी बच्चों की जो पहले की जो रिकॉर्डिंग थी उसको भी मैंने साइड में करके बिल्कुल न्यू रिकॉर्डिंग करके आप लोगों के सामने पेश की है। क्योंकि देखिए चीज़ें जो हैं जैसे कि करंट में कौन जो है कहाँ के जो है वो अध्यक्ष बने हैं, या अभी वर्तमान में राज्यपाल कौन है, मुख्यमंत्री कौन है, यदि पॉलिटी की बात करें, ठीक है। इसी तरीके से geography में यदि हम बात करें, कोई भी चीज़ नई जुड़ती है तो उसमें भी मैं नया ऐड करके जो है वो आप लोगों के सामने लेकर आती हूँ। ठीक है, तो यही चीज़ मैंने कोर्स में भी आप लोगों को करवा रही हूँ। जो बच्चे पेशेंस बना के रखेंगे तो वो तो कर जाएंगे, और जिनको हड़बड़ाहट रहती है कि हमें तो पूरा सिलेबस, हमें तो पूरा कोर्स एक बार में ही चाहिए, तो देखिए एक बार में ना तो मैं आप लोगों को दे रही हूँ, ना ही आप लोग कर पाओगे। एक बार में सारी चीज़ें आप लोग नहीं याद कर सकते, तो आराम आराम से करिए। आर बी एस ई की बुक जिनको तो मैं हमेशा ही कहती हूँ, चाहे कोर्स लिया है नहीं लिया है, आप लोग करेंगे ही। तैयारी मेरे द्वारा ऐसी कराई जाती है आप लोगों को कि आपका सिलेक्शन हो। मेरा मोटिव ये नहीं रहता है कि आप लोग पैसे खर्च कर दो और फिर आपके हाथ में कुछ ना आए। तो ये बुक जो है वो आप लोग देख लीजिए, क्लास नाइन्थ की है, राजस्थान का स्वतंत्रता आंदोलन एवं शौर्य परंपरा। ठीक है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर की। और reet का तो आपका एग्जाम राजस्थान माध्यमिक बोर्ड जो है वही करवाएगा, ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था। तो जो भी बच्चे मार्केट से खरीदना चाहते हैं खरीदें और पढ़ना स्टार्ट करें। लेकिन हमारे साथ जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं साथ में, तो बिल्कुल क्लास जैसा माहौल जो है वह आपको लगेगा, साथ में चैप्टर आपका कंप्लीट भी होगा, आपको मज़ा भी आएगा, और जब आप क्वेश्चन आंसर करोगे तो आपको एक तरीके की रिवीजन आपको मिलेगी।
अब देखिए इसमें कौन कौन से चैप्टर हैं। नाइन्थ क्लास में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है, जो कि आपके फर्स्ट ग्रेड हो, सेकंड ग्रेड हो, reet हो, सब में आपको पढ़ना है, ठीक है। अभी तक हमने इनके बारे में थोड़ा बहुत जो है वह पढ़ा है, छोटी क्लासेस में थोड़ा बहुत तो हमने पढ़ लिया है, लेकिन अब बड़ी क्लास है तो यहाँ पर आपको और भी बढ़कर मिलेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि छोटी क्लास को आप इग्नोर कर दोगे, ठीक है, क्योंकि कुछ जो फैक्ट हैं वहाँ पर हैं, यहाँ पर नहीं मिलेंगे, इसीलिए उनको भी पढ़ना जरूरी है। फिर देखें राजस्थान के क्रांतिकारी, तो यहाँ पर जो भी राजस्थान के क्रांतिकारी हुए हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, जैसे डूंग जी जवाहर जी हैं, विजय सिंह पथिक हैं, बिजोलिया किसान आंदोलन पढ़ते हैं तब इनका नाम आता है, ठीक है। अमर सिंह अमर चंद जो बाठिया हैं इनका नाम आता है। और इसके अलावा रास्तापाल जो डूंगरपुर में, यहाँ पर नानाबाई खाट, कालीबाई, तो इनके बारे में जो है वो हमें यहाँ पर पढ़ने को मिलेगा। नेक्स्ट जो थर्ड चैप्टर है वह है राजस्थान के प्रमुख किसान आंदोलन। तो यहाँ किसान आंदोलन का टॉपिक जो है वो बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसमें बिजोलिया, बेंगू किसान आंदोलन, मेव किसान आंदोलन, अलवर किसान आंदोलन, नीमूचना हत्याकांड, बूंदी राज्य में किसान आंदोलन, ये सब कुछ इसमें आ जाएगा। राजस्थान में जनजातियों के आंदोलन, तो जनजातियों के जो आंदोलन है, भीलों के आंदोलन, ठीक है, मीणा विद्रोह है, मेर विद्रोह है, तो वह फोर्थ चैप्टर में आएगा। फिफ्थ चैप्टर में देखिए राजस्थान में जन जागृति और प्रजामंडल, प्रजामंडल का अर्थ, किस वजह से प्रजामंडल की जो आवश्यकता हुई, ये सब कुछ हमने पहले पढ़ लिया था चैप्टर्स में। अब यहाँ पर हम जो है इसके आगे पढ़ेंगे अच्छे से डिटेल में। राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में जो पूरा होता है उसे हम पढ़ भी चुके हैं और यहाँ पर और भी ज़्यादा डिटेल में पढ़ने वाले हैं। राजस्थान की शौर्य परंपरा, जिसमें हम यहाँ पर जो है ऐसे शहीदों के नाम जिन्होंने परमवीर चक्र विजेता रहे हैं, महावीर चक्र विजेता रहे हैं। उसके बाद देखिए सूबेदार चूनाराम फागड़िया, शहीद सैनिक ढोकल सिंह, ब्रिगेडियर रघुवर सिंह राजावत, कर्नल उदय सिंह भाटी, हणूत सिंह, चंदन सिंह, सुगन सिंह, ठीक है, अशोक चक्र विजेता प्रमुख वीर सेनानी, कीर्ति चक्र, शौर्य चक्र, वीर चक्र, ठीक है, जो भी मेडल विजेता हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो ये तो थे आपके सभी चैप्टर, कुल सात चैप्टर हैं इसमें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो कि लाइन बाई लाइन दिए हुए हैं। कैसे कि पहले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है, तो क्रांति में बहुत सारे क्रांतिकारी जो हैं वह निकलकर सामने आते हैं, कौन कौन रहे हैं जिन्होंने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया, भाग लिया यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में, उनके बारे में हम पढ़ते हैं सेकंड चैप्टर में। फिर इन क्रांतिकारियों को देखकर जो भी जोश पैदा होता है यहाँ पर छोटे किसानों में, तो राजस्थान के जो किसान आंदोलन किस तरीके से हुए, ठीक है, यहाँ जो है किसने जो है सपोर्ट किया इन लोगों को, तो वो पढ़ेंगे। किसान आंदोलन हो जाता है तो जनजातियों में भी जो है जागृति आती है, तो ये लोग भी आंदोलन करते हैं।
फिर उसके बाद प्रजा के लिए जो है यहाँ पर एक मंडल तैयार किया जाता है। तो बहुत ही इंटेलिजेंट पढ़े लिखे लोगों द्वारा जो है वो प्रजामंडल आंदोलन जो है वह चलाया जाता है, ठीक है। राजस्थान का एकीकरण हो जाता है और राजस्थान जो है वह पूर्ण स्वतंत्र रूप में सामने आ जाता है, ठीक है। उसके बाद राजस्थान के जो महान व्यक्ति हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो ये कुल सात चैप्टर हैं जो कि आप देख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, चाहे आप किसी की भी तैयारी कर रहे हो, ठीक है। तो आज तक जिन बच्चों ने इन बुक्स को नहीं देखा है तो देख लीजिए, और यदि आप लोग मंगवाना चाहते हैं मार्केट से मंगवाइए, नहीं मंगवाना चाहते हैं क्योंकि कई जो बच्चे होते हैं उनकी देखिए आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं होती है कि इन सभी बुक्स को कलेक्ट करें, ठीक है। तो वो लोग यूट्यूब पर बिल्कुल यहाँ पर साथ में अच्छे से पढ़िए। क्वेश्चन आंसर सीरीज यहाँ पर है, आप लोग नोट डाउन करिए। जिनको नोट डाउन नहीं करना है वो लोग पी डी एफ जो है वह परचेज करिए, कैसे भी करिए, आप लोगों को तैयारी करनी है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर मैं नाइन्थ क्लास का फर्स्ट चैप्टर आप लोगों को पढ़ाऊंगी, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। Thank you.